Hello everyone, welcome back to the channel. So आज मैं आपके लिए लेके आया ROYAL ENFIELD की HIMALAYAN, जो कि भाई एक कंप्लीट जिसको बोल सकते हैं ना टूरिंग बाइक है, एडवेंचरस जिसको काफ़ी ज़्यादा जो आप बोल सकते हैं आप, ठीक है। सो बाइक के रिव्यू शुरुआत करते हैं फ्रंट से सबसे पहले। तो ऊपर यहाँ पे आपको देखने को वाइजर मिलने वाला है, यहाँ पर अगेन हेडलाइट जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, जो कि अगेन जो है हमारी हेलोजन ही रहने वाली है। नीचे छोटी सी एलईडी भी जो है इसके अंदर दी गई है वाइट कलर में ही। सो, यहाँ पर अगर बात करते हैं साइड में यहाँ पे इंडिकेटर हमें देखने को मिलने वाला है। अगेन यहाँ मड गार्ड एक तो दे ही रखा है, अगेन उसके नीचे जो है टायर के ऊपर एक और जो है दिया गया है, जो कि भाई काफ़ी सही बिल्ड का जो है लग रहा है। जो नीचे लगा है अगेन जो ऊपर लगा है भाई वो अगेन फाइबर में ही रहने वाला है और क्वालिटी उसकी भी काफ़ी जो है अच्छी दिखने को हमें मिलने वाली है। अब बाइक की बात करो ना, ओवरऑल भाई बाइक बहुत बढ़िया है। साइड प्रोफाइल में अगर हम बाइक के चलते हैं तो यहाँ पर हमें अगेन रिफ्लेक्टर देखने को मिलने वाला है और साथ ही साथ यहाँ पर आपका ध्यान जाएगा सीट के टायर जो है बाय द प्लांट इटसेल्फ हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। टायर प्रोफाइल की बात करें ninety by ninety, ninety by ninety twenty one की जो है बेसिकली टायर प्रोफाइलिंग इसके अंदर हमें देखने को मिल जाती है। दूसरी साइड पे यहाँ पर चले हमें डिस्क ब्रेक जो है फ्रंट में देखने को मिलने वाली है, एज वेल एज जो है रियर में भी आ, हमें जो है ROYAL ENFIELD की लगभग बाइकों में रियर में भी जो है आज की डेट में हमें डिस्क ब्रेक जो है देखने को मिलने वाली है। यहाँ हमें जो है कंप्लीट फ्रेम देखने को मिलने वाला है, अगेन इसके ऊपर ROYAL ENFIELD जो है हमें देखने को मिलने वाला लिखा हुआ। नीचे यहाँ पर गार्ड देखने को मिलने वाला है। साइड पे आप देख पा रहे हो भाई बेंड पाइप जो जा रहा है कंप्लीट पीछे, और यहाँ पर नीचे यहाँ पर जो आप देख सकते हो बेंड पाइप के ऊपर सेंसर दिया रहता है बी एस सिक्स में, वो भी हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे हमें देखने को मिलने वाला है बाइक का जो इंजन है, जो बेसिकली फोर हंड्रेड सी सी का इंजन आता है, basically four one one C C का इसके अंदर इंजन आता है ROYAL ENFIELD HIMALAYAN में, जो कि काफ़ी सही जो है परफॉर्म करता है। पावर कितनी है प्रोड्यूस करता है वो मैं आपको एंड में ही बताने वाला हूँ। यहाँ पर हमें ब्रेक पेडल देखने को मिलने वाला है रियर ब्रेक्स के लिए बेसिकली। एंड अगेन यहाँ पर साइड में भी हमें जो है HIMALAYAN जो है कहीं ना कहीं अलग सा ही कुछ लिखा हुआ ऐसा दिख, दिख रहा है। आप अगर इसको ऐसे देखोगे तो आपको इतना कुछ नहीं समझ आएगा, बट then अगर आपका एकदम से ध्यान जाएगा तो आप समझ जाओगे HIMALAYAN ही लिखा है। ये फ्रेम की अगर बात करूँ मैं तो भाई ये कंप्लीट जो है पूरी बाइक में ही यूज़ करे गए हैं। अगेन फ्रंट से लेके रियर तक कंप्लीट जो यूज़ करे गए हैं। फुटरेस्ट यहाँ पर रियर पैसेंजर के लिए देखने को हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ बाइक का जो एग्जॉस्ट बोल सकते हैं, साइलेंसर इसको बोलते हो आप एक लेमे लैंग्वेज में, तो भाई बेसिकली वो कुछ ऐसा सा देखने को हमें मिलने वाला है, ठीक है। अगेन रियर में मैंने आपको बताया drum brake, I mean disc brake जो है बाइक के अंदर मिलती है। रियर टायर की प्रोफाइल one twenty by ninety seventeen की जो है टायर प्रोफाइल इसके अंदर हमें देखने को मिल जाती है रियर में। फ्रंट में मिलती थी ट्वेंटी बाई ट्वेंटी की। और अगर यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं तो नंबर प्लेट के लिए अगेन इसके अंदर वाइट लाइट का यूज़ करा गया है। रियर में जो आप ये सीट के पीछे अलग सा जो देख रहे हो, चलो उस पर मैं आता हूँ बाद में। यहाँ इंडिकेटर हमें देखने को मिल जाता है, यहाँ पर रियर में लाइट देखने को मिल जाती है, जो कि अगेन काफ़ी ज़्यादा जो है ब्राइट हमें देखने को मिल जाती है। हैजार्ड लाइट का जो है ROYAL ENFIELD की लगभग हर बाइक में जो आपको देखने को इसके अंदर मिलने वाला है।
हैजार्ड लाइट का बेसिकली जो पार्किंग लाइट जिसको आप बोल सकते हैं लेमन लैंग्वेज में, तो वो भी आपको देखने को मिलने वाला है। अब इसकी जो बात करोगे तो कैरेज दिए गए ये भाई बाय द प्लांट इटसेल्फ ही जो आता है। एंड इसके ऊपर अगर आप देख पा रहे हो मैक्सिमम लोड जो है सेवन के जीज़ का है। ये पार्ट ऑफ एसेसरी नहीं है, ये बाय द प्लांट इटसेल्फ ही जो है आपको मिलने वाला है, जो कि बहुत ही एक अच्छी बात रहने वाली है। चेन सेट यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, यहाँ सिंगल स्टैंड, अगेन यहाँ पर गियर इंडिकेटर, गियर शिफ्टर यहाँ पे दिया गया है। बीच में आप देख सकते हो डबल स्टैंड भी जो है बाइक में आता है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलने वाला है। चेन सेट जो हमें यहाँ पर कंप्लीट देखने वाला है। भाई अगर आप टायर्स की बात करोगे ना, रियर टायर्स की एंड किसी भी चीज़ की अगर आप इसके अंदर बात करोगे भाई हर चीज़ बहुत बढ़िया, बट देन टायर की जो गुड्डी बोलते हैं ना इसको एक लेमन लैंग्वेज में, वो काफ़ी सही है। सीट की कंफर्टेबिलिटी की बात करोगे तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहने वाली लॉन्ग आई मीन डिस्टेंस पे, लॉन्ग जर्नीज पे, ट्रिप्स पे बेसिकली, तो आप इसको कहीं पर भी जो है कंफर्टेबली ले जा सकते हैं। बात करते हैं टैंक जो है इसके ऊपर भी अगेन अलग से ग्राफिक्स जो है वो यूज़ करा गया, क्योंकि एडवेंचर बाइक में जो है गिनी जाती है, प्रॉपर एक गिनी जाती है। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करोगे तो कंपैरेटिवली बाकी जो ROYAL ENFIELD की बाइक है उनसे ज़्यादा रहने वाली है। अगेन यहाँ पर हैंडल दिया गया है एंड इसके ऊपर यहाँ पर low beam and high beam के लिए दिया गया है। डीपर के लिए हमें आगे दिया गया येलो कलर का स्विच, अगर आपका ध्यान यहाँ पर जा रहा हो ये लो बीम के लिए, ऊपर हाई बीम कर दोगे हाई बीम हो जाएगा। ये अगेन पास बेसिकली डीपर के लिए दिया गया है। और बात करते हैं यहाँ पर हमें हॉर्न का मिल जाता है, इंडिकेटर के लिए हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें मिलने वाला है किल स्विच। अगेन यहाँ पर हैजार्ड लाइट के लिए जो मैं आपको बता रहा था, यहाँ पर हमें सेल्फ के लिए मिलने वाला है स्विच। यहाँ पे ओ आर वी एम हमें बाइक के अंदर देखने वाले देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर की फॉब हमें दिखता है कुछ ऐसा। हैंडल की बात करोगे तो भाई इसको आप अपने तरीके से एडजस्ट कर सकते हो, जो चार नट बोल्ट लगे हैं उसके उसको लूज़ करके यहाँ पे यहाँ से आप बेसिकली इसको यहाँ से अनलॉक करके और जो है फ्यूल रिफिल जो है बाइक के अंदर करवा सकते हो। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर बाइक का कुछ ऐसा दिखता है जो कि भाई नेक्स्ट लेवल की ना फील दे रहा है। मतलब किसी जैसे पुरानी गाड़ी आती थी ना पुराने टाइम पे, जैसे फोर व्हीलर्स आते थे भाई वैसा सही कुछ ऐसा दिया गया है। यहाँ पर आपको क्लॉक के लिए अलग गियर दिया गया है, डिजिटल मीटर के लिए, गियर इंडिकेशन के लिए अलग एक स्पेस दिया गया है, फ्यूल इंडिकेटर के लिए अलग स्पेस दिया गया है, अगेन आरपीएम मीटर के लिए एंड स्पीडोमीटर के लिए अलग दिया गया है। इसके अंदर यहाँ पे odometer, trip A, trip B, time आपको जो है इस एम आई डी के अंदर जो एल ई डी दी गई है इसके अंदर भी आपको जो है कहीं ना कहीं दिखाने वाला। साइड स्टैंड इंडिकेटर भी इसके अंदर जो है कहीं ना कहीं दिया गया है, जो कि भाई बहुत ही बढ़िया। की फॉब की बात करते हैं भाई हमें वही दिखता है जो पहले काफ़ी टाइम से जो है चलता आ रहा है ROYAL ENFIELD का। ठीक है, हमें स्टैंडर्ड में भी जो है ऐसा ही देखने को मिल जाता है। और अब तो जो है खैर ROYAL ENFIELD जो है स्टैंडर्ड का एक फेसलिफ्ट लेके आ रहा है जिसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस आ रहे हैं, उसका अनवील भी जो है जल्दी आपको मेरे चैनल पर जो है देखने को मिलने वाला है। सो, यही था बाइक का कुछ रिव्यू। तो बाइक आपको कैसी लगी कैसी नहीं लगी भाई कमेंट डाउन करके ज़रूर बताना है। और, और अगर अब बात कर लेते हैं बेसिकली कि बाइक जो है ये जो इसके अंदर four double one C C का इंजन जो इसके अंदर आता है वो कितनी क्या कुछ पावर प्रोड्यूस करता है। सो वो प्रोड्यूस करता है twenty four point three B H P, जो कि sixty five hundred R P M पे जो है प्रोड्यूस करता है। कर्व वेट की बात करें तो वन नाइन्टी नाइन के जी का कर्व वेट हमें इसके अंदर देखने को मिल जाता है। टॉप स्पीड की बात करते हैं तो भाई one twenty kilometre per hour की जो है बाइक स्पीड जो है अटेन कर लेती है। कलर ऑप्शन की भी मैं बात अगर आपको बता दूँ तो इसके अंदर in total eight colour option जो हमें देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ग्रे वाइट ब्लैक हो गया, ग्रेवल ग्रे हो गया, लेवल आई मीन लेब ब्लू हो गया, रॉक रेड हो गया एंड पाइन ग्रीन हो गया, ड्यून ब्राउन हो गया, ग्लेशियर ब्लू हो गया, स्लीट ब्लैक हो गया, ले ब्लू हो गया। तो भाई ये इसके अलावा और भी जो है कलर जो है इसके अंदर हमें देखने को मिल जाते हैं। और बात करते हैं अब कंप्लीट की, अब वीडियो फटाफट से रैप अप करते हैं। सो एट द एंड अगर हम बात करें तो भाई बाइक जो है एक कंप्लीट कह सकते हैं प्रॉपर एडवेंचर जो है पर्पज़ के लिए बनाई गई है। ग्राउंड क्लियरेंस भी ऑल गुड है इसके अंदर। एंड अगर बात करते हैं आगे, मैंने इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर जो है कंप्लीट इसके अंदर आपको दिखा दिया है कि कैसे क्या कुछ इसके अंदर हमें देखने को मिलने वाला है। And gear indication side and हर चीज़ जो है इसके अंदर हमें जो आगे इंडिकेटर जो है बेसिकली इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर के दिए गए हैं, किसमें एलईडी जो अलग से एमआईडी इसके अंदर दी गई है। सो बाइक की अगर बात करें फीचर में ऑल गुड एडवेंचर बाइक है तो भाई ये ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ में काफ़ी सही जो हमें देखने को मिल रहा है। सस्पेंशन सेटअप इसका बहुत ही बढ़िया दिया गया, बहुत बढ़िया दिया गया। सो वीडियो आपको कैसी लगी भाई, कैसी लगी भाई कमेंट डाउन करके ज़रूर बताना है। एंड वीडियो देखने के लिए आप सबका थैंक यू सो मच।